एक समय था जब बड़ा तालाब की खूबसूरती रांची की खूबसूरती बढ़ा देती थी, लेकिन आज इस तालाब की तस्वीर कुछ और ही कह रही है। आप देख सकते हैं सीधे तौर पर तस्वीर ही, इस तस्वीर में जो तालाब का पानी है वो ग्रीन हो चुका है और इस तालाब से काफ़ी बदबू भी आ रही है। यहाँ के आसपास के जो रहने वाले लोग हैं वो काफ़ी प्रभावित भी हो रहे हैं। और आपको बता दें कि नगर निगम की ओर से कई बार इस तालाब में ब्लीचिंग पाउडर डाला गया था और साथ ही जो हरियाली है, जो काई है, उसे कम करने के लिए कई सारे प्रयास भी किए गए थे, लेकिन नगर निगम का जो प्रयास है वो धरा का धरा रह गया, सारा प्रयास फेल हो गया। हालांकि हम लोगों से जुड़ेंगे यहाँ पर और सीधे तौर पर उनसे बात करेंगे और जानेंगे कि आखिरकार इस तालाब की बदबू से उन्हें कितनी परेशानी हो रही है। कहीं ना कहीं ये जो तालाब से जो बदबू आ रही है इससे लोगों की सेहत पर भी असर पड़ेगा और हम ये भी कह सकते हैं कि आ, सेहत पर असर पड़ेगा और साथ ही लोग बीमार भी होंगे। भैया ये बताइए कि ये तालाब काफ़ी बदबू आ रहा है, क्या कहेंगे इसके लिए?
क्या कहेंगे इसके लिए, तालाब का पानी को साफ़ करवाना चाहिए।
कितने देर से खड़े हैं आप यहाँ पे?
यहाँ लगभग दो तीन घंटे से खड़े हैं।
रहना तो बहुत मुश्किल हो गया होगा।
हाँ, यहाँ से बदबू आ रहा पूरा।
यही आसपास के हैं या फिर?
हाँ, यहीं पे आसपास कहीं बगल में रहते हैं।
हमेशा इसी तरीके से बदबू आता है, नगर निगम साफ करवाता है।
अभी पहले पहले से पहले तो बहुत ज़्यादा बदबू था, अभी ठीक है, थोड़ा साफ।
लेकिन हाँ, हमेशा इसी तरीके से बदबू आता है, लेकिन नगर निगम हर बार साफ सफाई करवाती है, लेकिन फिर भी वही हाल हो जाता है। क्या कहेंगे इस पे, किसके पीछे इसका हाथ है?
इसके पीछे पब्लिक का भी है जो सफाई नहीं करती है, इसमें गंदगी डालते रहती है। और नगर निगम तो लगभग अपना काम कर रही है, हमेशा साफ सफाई हो रहा अभी।
इस बदबू से सेहत को कितना नुकसान होगा?
सेहत को नुकसान तो है, लेकिन अभी गर्मी का मौसम है तो थोड़ा बदबू ज़्यादा है।
यहाँ पे इनका गैराज है और दिन रात इनको यहीं रहना पड़ता है और कहीं ना कहीं इन्हें भी काफ़ी परेशानी उठानी पड़ती है। और आपको बता दें कि ये जो बड़ा तालाब है, रांची के जितनी भी जितने भी शहर, हम ये कह सकते हैं रांची के शहर के जितने भी नाली नाला है, सारी जो गंदगी पानी है वो इसी तालाब में आ गिरती है। हालांकि कहीं ना कहीं इसमें पब्लिक का भी दोष है, जिस तरीके से आए दिन ये जो तालाब का जो पानी बदबू फैला रहा है, महक रहा है, कहीं ना कहीं इससे पब्लिक का भी दोष है। हालांकि आपने हमने आपको बताया कि नगर निगम की ओर से भी कई बार इसे सही करने का प्रयास किया गया था, लेकिन उनका जो प्रयास है वो फेल हो गया। आपको आपको सीधे तौर पर आप तस्वीर भी हम आपको दिखाने की कोशिश करेंगे किस तरीके से पानी में पूरा काई जम गया है और ये जो पूरा पानी है वो उस पानी में पूरा गंदगी फैला गंदगी भरा हुआ है। और कहीं ना कहीं ये ये जो ये जो मुख्य सड़क है, लोगों का यहाँ पे आना जाना लगातार लगा हुआ रहता है। भैया ये बताइए कि ये जो तालाब है काफ़ी बदबू है यहाँ पर, क्या कहेंगे इसके लिए आप?
ये तो कब से, अभी तो बहुत सुधार हुआ, पहले तो और गंदगी था, अभी तो फिर भी बहुत सुधार हुआ है, पहले से अच्छा है।
कहाँ रहते हैं आप?
हम तो यहीं आए रहते हैं, यहीं पर आगे कोनवा पे।
आपके लिए तब तो और मुश्किल होगा,
बहुत मुश्किल है, वो इतना बदबू मारता है ना, गर्मी के दिन में तो और बेकार लगता है
गर्मी में ज़्यादा हो जाता है ना।
बहुत ज़्यादा। जैसे जैसे धूप लगता है ना वैसे वैसे और बदबू मारता है।
ये पीछे कारण किसको देंगे?
किसको कारण देंगे आप? देखिए सरकार को ध्यान देना चाहिए ये सब, हम लोग क्या कर सकते हैं, पब्लिक के पब्लिक क्या कर सकते हैं।
पब्लिक पब्लिक का कोई हाथ नहीं है इसमें।
पब,
शहर में कई नालियों का जो पानी है वो इसमें ही आता है,
सारा अपर बाजार का कचरा जितना गंदगी है सब इसी में आता है।
तो पब्लिक का तो हाथ है इसमें।
पब्लिक के हाथ में तो सरकार को चाहिए ना, उसको बना के साइड से निकाल सकता है ना, गटर में मिला सकता है, लेकिन वो नहीं करता है। पब्लिक तो गंदा करता है, लेकिन सरकार को चाहिए कि कम से कम उसको जो इसमें घुसता है पानी, जितना अपर बाजार का पानी है कम से कम उसको नली में निकाल सकता है वो, लेकिन सारा गंदगी इसी में घुसाता है। जितना अपर बाजार का कचरा है सब इसी में आता है। तो क्या करेगा अब इधर का जितना लोग है उसको कितना परेशानी होता है गंदगी, क्या करता है, जी रहा आदमी कहाँ जाएगा, क्या करेगा, बहुत ज़्यादा।
स्वास्थ्य पे कितना असर पड़ता है?
ठीक है,
क्या नाम हुआ आपका?
मेरा एम डी सलाउद्दीन।
बड़ा तालाब है जो, ये सर सफाई तो होती नहीं है, पहला बात। दूसरा बात यह है कि जितना कचरा है घर का, जितना कचरा है पूजा के नाम से फूल फल आता है, उसके साथ में भात तियन जितना रोटी बाटी वगैरह है वो पूरा डालाता है। ये निकासी तो है नहीं कहीं, ये निकासी रहती तब तो महक का कोई सवाल ही नहीं रहता, महकने का कोई सवाल ही नहीं रहता। और प्लस निकासी के निकासी और कोड़ काड़ का और गंदगी फैला दिया पूरा। हाँ, उसके अलावा है कि आदमी आते जाते हैं तो पूरा नाक में अथी करके पार हो रहे हैं, बहुत से आदमी उल्टी कर रहे हैं, लेडीज़ वगैरह लोग जाते आते हैं। तो वही आप लोग का अथी विचार होना चाहिए ज़रा, आप लोग हैं देखिए सर सफाई करवाइए।
बहुत मुश्किल होता होगा यहाँ रहना, यहाँ पे गैराज है आपका,
हाँ तो हाँ तो हम्म अपने इधर उधर घूमते हैं, आता है पार्टी तो हम लोग काम करते नहीं तो घूमते रहते उधर किनारे साइड में बैठे हुए रहते हैं। बस वही इतने बोलना चाहे।
बीमारी भी हो सकता है
हाँ तो बीमारी तो होगा ही है, एकदम निश्चिंत है, इसमें कोई दो मत का बात ही नहीं है।
सांस लेने, सांस से प्रॉब्लम, कई सारी बीमारी।
हम्म तो प्लस आदमी डूब रहा है, एगो दो लाश निकल जा रहा है, ये सब भी एगो आफत है। हम्म बाउंड्री करवाना चाहिए आदमी, सरकार जो भी है बाउंड्री करवा देना चाहिए, तीन चार को गेट लगाना चाहिए, जैसे कचरा फेंकने वाला बना देना चाहिए जगह जगह पे। घाट जैसे है, यहाँ घाट है तो यहाँ बना दे, आगे घाट है आगे बनाए, जिधर जिधर घाट है वहाँ पर बना देना। हाँ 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 हाँ, ये क्या है, सेवा सदन का अभी पानी बह रहा है, पूरा तालाब में घुस रही है।
शहर का शहर में जितनी भी नाली है वहाँ का पानी, गंदा पानी बह रहा है,
जाइए उस पार में देखिए, खड़ा होइएगा तो बहुत खराब महकेगा। वो जो क्या क्या चीज़ बनाया है ना सप्लायर की काशी वहाँ पर है।
उसे प्रशासन ध्यान नहीं दे रही है।
हम्म तब कोई ध्यान ही नहीं है। तो हम लोग गरीब आदमी क्या करेंगे, जैसा है वैसा रहना ही पड़ेगा हम लोग को इसमें।
बोले बोलेंगे यही कि यहाँ का जो मतलब नगर निगम वाला है वो ध्यान नहीं दे रहा है, और क्या।
कितने कहाँ रहे, यही रहते हैं?
हम रहते हैं खेत मोहल्ला, हाँ, निजाम नगर,
हाँ,
यही बात है।
पहले इसका खूबसूरती कुछ और था, पहले देख रहे होंगे, लेकिन अब कुछ और है।
हाँ हाँ, तो खूबसूरती से क्या मतलब है जब पानी तो हाँ, तो वही कर रहे हैं, गंदगी है, साफ नहीं कर रहा है।
पानी तो साफ था ना, लेकिन पानी हरा हो गया। हाँ।
ठीक है, चलिए।
लोगों का गलती नहीं है चाचा इसमें, लोगों का गलती नहीं है, गंदगी डाल रहे हैं, पूजा का जो सामान है वो
हाँ, लोग लो, लोगों का गलती है तो लोगों को को रोकने के लिए नगर निगम का पावर है ना, तो।
तो आपने सुना यहाँ के जो स्थायी निवासी हैं उन्हें काफ़ी परेशानी हो रही है। इनका कहना है कि हर साल इसी तरीके से पानी से बदबू आती है। हालांकि नगर निगम की ओर से हर बार प्रयास किया जाता है लेकिन कोई फ़ायदा नहीं निकलता है। वहीं पब्लिक का कहना है कि इसके पीछे कहीं ना कहीं प्रशासन का भी बड़ा हाथ है और साथ ही हमारा भी बहुत बड़ा हाथ है। हालांकि ये देखने वाली बात होगी कि नगर निगम की ओर से एक बार फिर से प्रयास किया जाता है या फिर यहाँ के लोग इसी तरह इस बदबू पानी से पीड़ित होते रहेंगे। अपने वीडियो जर्नलिस्ट रवि के साथ महक मिश्रा, the news post, Ranchi.